Hello everyone, welcome back to my channel. आज आप सबके लिए मैं बहुत ही यूनिक सी tinde ki sabji की रेसीपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बहुत आसान है। एकदम कम झंझट में हम ये बनाकर तैयार करेंगे। और मैं जो ये सब्ज़ी बना रही हूँ वो कम से कम 20 से 30 लोगों की बनाने वाली हूँ, तो आप अपनी क्वांटिटी को अपने हिसाब से ले लें। सबसे पहले मैंने यहाँ फ्रेश टिंडे ले लिए हैं, इनको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। आप देख सकते हैं, आप कोई भी साइज़ यहाँ यूज़ कर सकते हैं। इनको हम पीसेस में कट कर लेंगे, नॉर्मल जैसे हम आलू की सब्ज़ी बनाते हैं उसी तरीके से। उसके बाद ग्रेवी के लिए मैंने यहाँ 6 से 7 मीडियम साइज़ के अनियन चॉप कर लिए हैं और 5 से 6 मैंने यहाँ टमाटो को भी चॉप कर लिया है। इनको हमें रफली चॉप करना है क्योंकि हम इनकी प्यूरी बनाने वाले हैं। इनको अब हम साइड में रख देते हैं। और इसके बाद मैंने यहाँ एक कटोरी में 6 से 7 मीडियम साइज़ की हरी मिर्ची को भी काट लिया है। इसकी भी हम ग्रेवी बनाएंगे अलग से, इसकी ग्रेवी हम बनाकर तैयार करेंगे, साथ में हम इसे नहीं पीसेंगे। इसको भी अब हम साइड में रख देते हैं। और यहाँ प्यूरी मैंने बनाकर तैयार कर ली है, आप देख सकते हैं एकदम इसी तरीके की प्यूरी हमें चाहिए। इसे हमें छानना नहीं है बिल्कुल भी, ये एकदम परफेक्ट है। बस इसे ही हम सब्जी में यूज़ करने वाले हैं। इसके बाद हम कढ़ाई गैस पर चढ़ा देते हैं। यहाँ गैस पर मैंने बड़ी कढ़ाई ले ली है क्योंकि मैं ज़्यादा क्वांटिटी में सब्जी बना रही हूँ। इसके बाद मैंने इसमें 300 ml oil डाल दिया है। क्वांटिटी बहुत ज़्यादा लग रही होगी आपको, लेकिन सब्जी के हिसाब से ये एकदम सही है। उसके बाद मैंने यहाँ 1 टेबलस्पून जीरा डाल दिया और 1 टेबलस्पून इसमें मस्टर्ड सीड भी मैंने डाल दिए हैं। इनको हम थोड़ा सा चटकने देंगे। फ्लेम को यहाँ मैंने लो कर दिया। उसके बाद सारे खड़े मसाले मैंने इसमें डाल दिए हैं। 2 से 3 तेज़पत्ता, 2 से 3 ड्राई चिली और थोड़े से काली मिर्च, 1-2 इलायची मैंने इसमें डाल दी है। फ्लेम को मैंने यहाँ एकदम लो कर दिया है। उसके बाद जो प्यूरी हमने बनाकर तैयार की है उसको हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। थोड़ा सा ध्यान से ये स्टेप आपको करना है। तेल के छींटे बहुत ज़्यादा लगेंगे। जब तेल के छींटे ना लगे तो सारी प्यूरी इस तरीके से हम साथ में डाल देंगे। फ्लेम को मैंने मीडियम कर दिया है। इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और 6 से 7 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे हम इसे पका लेंगे। 6 से 7 मिनट होने के बाद इसमें मैंने चिली पेस्ट भी डाल दिया है। अब इसको हमें बढ़िया से मिक्स कर लेना है और इसको मिक्स करके 2 से 3 मिनट के लिए हम और पकने देंगे। अब इसी स्टेज पर हमें इसमें सारे मसाले डाल देने हैं। 2 मिनट होने के बाद मैंने यहाँ 1 टेबलस्पून हल्दी पाउडर डाल दिया है। 2 टेबलस्पून मैं इसमें रेड चिली पाउडर डाल रही हूँ। आप क्वांटिटी को थोड़ा कम रखें अगर आप कम सब्जी बना रहे हैं तो। 4 टेबलस्पून मैंने इसमें धनिया पाउडर डाल दिया है। एकदम सिंपल मसाले हम यूज़ करने वाले हैं, अलग से कोई हमें कश्मीरी लाल मिर्च कुछ भी नहीं यूज़ करना है। बहुत ही बढ़िया सब्जी बनकर तैयार हो को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और उसके बाद 1.5 टेबलस्पून सॉल्ट मैंने इसमें डाल दिया है।
अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सारे मसालों को बढ़िया से मिक्स करने के बाद 6 से 7 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे हमें इसे पका लेना है। और आप देख सकते हैं 6 से 7 मिनट बाद ऑयल एकदम साइड में हो गया है, मतलब मसाले एकदम बढ़िया से पक चुके हैं। ये एकदम परफेक्ट साइन है ये जानने का कि हमारे मसाले पके हैं या नहीं पके। उसके बाद जो टिंडे की सब्ज़ी मैंने यहाँ काट कर रखी थी वो भी मैंने इसमें डाल दिए हैं। सारे पीसेस डालने के बाद अच्छे से मसाले के साथ हमें इसे कोट कर लेना है। आप देख सकते हैं कोई अलग से शेप मैंने नहीं दिया है, एकदम नॉर्मली इसे मैंने काट कर तैयार कर लिया है। इसमें मैंने 1 ग्लास पानी डाल दिया है। 100 ml water मैंने इसमें डालने के बाद इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। और पानी मुझे यहाँ कम लग रहा है तो मैंने 1 ग्लास पानी और डाल दिया है, मतलब टोटल 200 ml water मैंने इसमें डाल दिया है। पानी हमें इतना ही डालना है जिससे ये जो टिंडे हमने कट करके डाले हैं वो अच्छे से भीग जाए पानी में। मीडियम फ्लेम पे 5 से 7 मिनट तक इसको पका लेंगे। बीच बीच में हमें चलाते रहना है। और 7 से 8 मिनट होने के बाद ये देखिए प्यूरी एकदम बढ़िया से थिक हो चुकी है। जितना भी पानी है वो सारा एब्जॉर्ब कर लिया है सब्जी ने। और आप बीच बीच में थोड़ा सा चेक भी कर सकते हैं टिंडे को, अगर वो थोड़ा सा टाइट लगे तो आप इसे और पका लें पानी डालकर, अगर ना लगे तो ये पानी की क्वांटिटी एकदम परफेक्ट है। जो सब्जी मैं बना रही हूँ उसके हिसाब से ये क्वांटिटी एकदम परफेक्ट है। ये देख सकते हैं 7 से 8 मिनट मैंने और पका लिया है। उसके बाद 2 टेबलस्पून मैंने इसमें गरम मसाला डाल दिया है, 1 टेबलस्पून चाट मसाला भी डाल दिया है एकदम चटपटे फ्लेवर के लिए। 1 टेबलस्पून मैंने यहाँ लहसुन का पेस्ट डाला है, ये हम लास्ट में ही डालेंगे, इससे बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। पूरी सब्जी में जान आ जाती है जब आप इसमें लहसुन ऐड कर देते हैं, बहुत ही टेस्टी बनती है सब्जी। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो आप स्किप भी कर सकते हैं। 2 मिनट के लिए इसको पकाने के बाद फ्लेम को मैंने यहाँ ऑफ़ कर दिया है और आप देख सकते हैं एकदम मज़ेदार सी एकदम सिंपल सी सब्जी बनकर तैयार है। रेसीपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। ऐसी अमेजिंग सी और हेल्दी रेसिपीज़ के लिए अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। Thank you.